Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास गूगल पे है, आप गूगल पे यूज़ करते हैं पेमेंट रिसीव करने के लिए या पेमेंट करने के लिए, और अगर आपको किसी से पेमेंट मंगवानी है अपने गूगल पे अकाउंट में, तो उसके लिए आपको अपनी upi id को, google pay की जो upi id होती है उसको आपको सामने वाले पर्सन को देना होता है, जिससे वो आपकी आईडी जो upi id है उसको डालकर आपको गूगल पे पे पैसे भेजता है। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता कि google pay की upi id को कैसे देखते हैं, तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने google pay की आईडी को देख सकते हैं, कैसे पता लगा सकते हैं कि आपकी google pay की upi id क्या है। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें हमें सिंपल गूगल पे की जो एप्लीकेशन है उसको ओपन करना है। तो मैं सिंपल गूगल पे की एप्लीकेशन पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये हमारी होम स्क्रीन खुल जाती है और आप देख सकते हैं यहाँ पे upi id लिखा हुआ है। तो आपकी upi id एक तो आप यहीं से देख सकते हैं, कुछ फ़ोनों में ये यहाँ पे शो नहीं होती। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको जो ये राइट कॉर्नर में अपनी प्रोफाइल का जो आइकन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपल इसके ऊपर टैप करना है। उसके बाद आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका नाम लिखा हुआ है। तो इस नाम के नीचे आपको आपका फ़ोन नंबर मिलेगा और यहाँ पे आपको आपकी upi id भी दिखाई दे जाएगी। तो ये दो तरीके हैं। इसके साथ साथ आपको एक तरीका और है देखने का, जो ये प्रोफाइल फ़ोटो है, अगर आपको यहाँ पे भी शो नहीं होती अपनी upi id, तो आप इस प्रोफाइल फ़ोटो जो दे, दिखाई दे रही है आपको, आपको सिंपल इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे आपको upi id लिखा हुआ है, यहाँ पे भी आपको शो हो रही है। ठीक है, तो ये तीन तरीके हैं। इन तीन तरीकों से आप गूगल पे में अपनी upi id का पता लगा सकते हैं कि आपकी upi id क्या है, और आपको किसी से पैसे मंगवाने हैं तो आप अपनी upi id उसको भेज सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपने ये अच्छे से सीख लिया होगा कि आप किस तरीके से गूगल पे के अंदर अपनी upi id को देख सकते हैं, पता लगा सकते हैं कि आपकी upi id क्या है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.